अमेरिकी उद्योगपति एलन मस्क ने जिस दिन ट्विटर को खरीदने के लिए पेशकश की थी, ऐलान हुआ था, उसी दिन मनी सेंट्रल ने आपको ये बताया था कि ये इतना आसान नहीं होगा। अंशुमान जी ने ये कहा था कि मस्क के लिए इतना पैसा इकट्ठा करना, क्योंकि बहुत सारे बिजनेस उनके अभी बहुत अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो शायद ये डील इतनी आसान नहीं होगी। पिछले हफ्ते वही हुआ। एलन मस्क ने साफ कर दिया कि वे इस डील से पीछे हट रहे हैं। पहले जब डील की घोषणा हुई थी तो मस्क ने 44 अरब डॉलर में पूरी कंपनी खरीदने का ऑफर दिया था, कंपनी ने मान भी लिया था। लेकिन अब मस्क ने कहा है कि ट्विटर ने उन्हें फर्जी अकाउंट्स की जानकारी नहीं दी है, इस वजह से वे डील से पीछे हट रहे हैं। एलन मस्क की इस घोषणा के बाद ट्विटर ने उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का फैसला लिया है। सर, क्या कानूनी कार्रवाई होगी, कहाँ होगी, किस दिशा में आगे बढ़ेगी?
शुभम, ये आने वाले समय में दुनिया में सबसे सबसे हाई प्रोफाइल लीगल बैटल शुरू होने वाली है अमेरिका में, जिसमें ट्विटर वर्सेस एलन मस्क होगा। एलन मस्क की लोकप्रियता काफ़ी ज़्यादा है और जब उस दौरान चर्चा हुई थी तो हमने कहा, हम लोगों ने ये समझने की कोशिश की थी कि आखिर एलन मस्क के लिए ट्विटर का 44 अरब डॉलर में टेक ओवर क्यों मुश्किल होगा। उसकी वजह यह थी कि एलन मस्क के बाकी कारोबार समस्या में थे, हम लगातार उन समस्याओं में देख रहे हैं, और एलन मस्क अचानक इतना सारा पैसा तत्काल जुटाकर ट्विटर को नहीं खरीद सकते, और इसलिए डील की घोषणा करने के बाद एलन मस्क ने पूरा प्रयास इस बात का किया था कि ट्विटर की कीमत कम हो जाए, और इसलिए वो लगातार उन अकाउंट्स को स्पैम अकाउंट्स का, का आरोप लगा रहे थे जिनका ट्विटर जवाब दे रहा था, क्योंकि अगर वो अकाउंट्स छांट दिए जाएं या सो कॉल्ड स्पैम अमाउंट कम कर दिए जाएं, अकाउंट कम कर दिया जाए तो ट्विटर का वैल्यूएशन कम हो जाएगा और उसकी वैल्यूएशन में गिरावट आएगी। तो इसलिए ट्विटर पर चौवालीस अरब डॉलर की बोली लगाने के बाद एलन मस्क उसे और सस्ता चाहते थे ताकि वो स्पैम अकाउंट कम हो और उसके बाद डील सस्ती हो सके, जो ट्विटर ने नहीं माना और अंततः एलन मस्क इस डील से बाहर आ गए। अब ये पूरा मुकदमा डेलवेयर की अदालत में लड़ा जाएगा अमेरिका में, जहां जहां पर इस अदालत की एक्सपर्टाइज है अधिग्रहण के मामलों को निपटाने की और अधिग्रहण के झगड़ों को निपटाने की। इस पूरे मामले में ट्विटर के पास एक किस्म की लीगल बढ़त है, एज है, क्योंकि जो पुराने किस्सों का इतिहास बताता है और अमेरिका में इस तरीके की लड़ाइयों के पुराने इतिहास रहे हैं अदालतों में, जैसे कि आ, आ, दो जर्मन कंपनियों के बीच में, दवा कंपनियों के बीच 2018 में आ, में इसी तरीके का एक डिस्प्यूट हुआ था जिसमें फारनेस काबी और एकोरान के बीच हुआ था। एक बड़ी दो कंपनियों का का, का ब्यौरा हम पढ़ रहे थे जो फूड प्रोडक्ट से आती, उन दो कंपनियों के बीच में भी इसी तरीके की के विवाद हुए थे। डेलवेयर की अदालत आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि ये कोशिश करती है कि दोनों कंपनियां लिटिगेशन के साथ पैरेलल किसी समझौते और सहमति पर पहुंच जाएं और अधिग्रहण वा, वास्तविक स्थिति में में सक्रिय हो जाए और साम, सामने आ जाए।
जो शुरुआती सूचनाएं हमें मिल रही हैं उस हिसाब से ट्विटर को आ, को इस बात के लिए बाध्य करना मुश्किल होगा एलन मस्क की तरफ से अदालत में कि वो जो एक जिन अकाउंट्स को फेक बता रहे हैं वो वास्तव में फेक है और उनकी जानकारी दे। और अगर अदालत ने ये बात इंटरवीन किया और वो अकाउंट वास्तव में फेक निकले तो फिर शायद इस डील की प्राइस या वैल्यूएशन कम हो सकती है।
तो वाकई इस बुरे फंस गए एलन मस्क।